नमस्कार, Papa Mummy Kitchen.com में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बेसन का ऐसा मसालेदार नाश्ता बनाना बताऊंगी जो सुबह की चाय के साथ में और दोपहर की चाय के साथ में एकदम परफेक्ट रहेगा। इसी के साथ यदि आप यात्रा में कहीं जा रहे हैं, ये नाश्ता बनाकर लेकर जाएंगे तो 2-3 दिन भी ख़राब नहीं होता है। इसके साथ खाने के लिए मैं एक आपको टमाटर की खट्टी मीठी और तीखी चटनी बनाना बताऊंगी, जिसका कॉम्बिनेशन इस नाश्ते के साथ में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आइए besan ka nashta और टमाटर की खट्टी मीठी चटनी बनाना शुरू करते हैं। besan ka nashta बनाने के लिए हमने आधा कप बेसन लिया है। ये महीन वाला बेसन है। इसमें आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची डाल देंगे, क्वार्टर चम्मच इसमें हल्दी डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच इसके अंदर हम नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच इसके अंदर हम अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन को हाथ में इस तरह से लेकर के मसल के डालेंगे, जिससे क्या नाश्ते में अच्छी खुशबू आएगी। सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसी के साथ हमने 1 टेबल स्पून जितना हरा धनिया लिया है। इसके डंठल निकाल दिए हैं, इसकी खाली पत्तियां ली है, जिससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है नाश्ते में। अभी हमने 1 कप पानी लिया है और थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर डालेंगे। एक साथ डालेंगे तो इसके अंदर गुठलियाँ पड़ जाएगी, तो आप थोड़ा थोड़ा करके डालें और अच्छे से मिक्स कर लें। आप चाहे तो बेसन को छान के भी ले सकते हैं, छानने से भी क्या है इसमें गुठलियाँ ज़्यादा नहीं पड़ती है। अभी सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है और पूरा पानी इसके अंदर डाल देते हैं थोड़ा थोड़ा करके। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आधा कप बेसन के अंदर आपको 1 कप पानी डालना है। यदि आपके पास मेजरिंग कप नहीं हो तो जो कटोरी आप लेते हैं उस कटोरी के नाप से आप बेसन लें और उसी के नाप से उसका डबल पानी लें। यदि आप 1 कटोरी बेसन लेते हैं तो उसमें आपको 2 कटोरी पानी डालना है। इस मेजरमेंट का बराबर ध्यान रखें आप। सबको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अभी इसको पकाने के लिए हमने कढ़ाई ली है। इस कढ़ाई में हम 1 टीस्पून जितना तेल डाल देते हैं और गैस को चालू कर देते हैं। इस समय आप ध्यान रखें गैस को आप धीरे ही चालू करें, तेज आंच में चालू नहीं करें। और हल्का सा जैसे ये गर्म हो गया तेल, इसके अंदर हम बेसन जो हमने घोल बना के रखा है वो इसके अंदर डाल देंगे। बेसन को आप इस तरह चला करके डालें और कंटिन्यू इसे हम चलाते रहेंगे, इसको छोड़ना नहीं है। जैसे आप छोड़ेंगे इसके अंदर गांठें पड़ जाएगी। और दूसरा, आप आंच को धीरे ही रखें, तेज आंच में नहीं करें कभी भी। धीरे धीरे आंच में अच्छा पक के तैयार होगा। जैसे ही तेज आंच में आप करेंगे नीचे चिपकने भी लग जाएगा, गांठें बनने लग जाएगी और ये जलने लग जाएगा, तो उसका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। इसीलिए आप इसे धीरे आंच में ही पकाएं। इसका पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, 2 से 3 मिनट में ये पक करके तैयार हो जाता है। देखिए धीरे धीरे पकने लग गया है। अब थोड़ी देर में इकट्ठा होने लग जाएगा। आँच को इस समय भी हमने स्लो ही रखा है, पूरा काम हमारे को स्लो आँच में ही करना है। ये काम अब यदि आप भारी तले की कढ़ाई में करेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए अभी ये कढ़ाई छोड़ने लग गया है। 2 से 3 मिनट में ही इस तरह से ही हो जाता है। 2 से 3 मिनट में कढ़ाई छोड़ने लग जाता है। बेसन ने कढ़ाई छोड़ना शुरू कर दिया। इतना ही पकाएंगे अभी इसको। अभी हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और ठंडा करने के लिए हम इसे रख देंगे। तब तक हम झटपट टमाटर की चटनी बना करके तैयार कर लेते हैं। 1 टेबल स्पून इसके अंदर हम तेल डाल देते हैं। 1 टीस्पून इसमें हम कलौंजी डाल देते हैं। कलौंजी का फ्लेवर इसके अंदर बहुत ही अच्छा लगता है। कलौंजी अच्छे से पकने लग गई है। अभी टमाटर की चटनी बनाने के लिए हमने 250 ग्राम टमाटर लिए हैं। ये लाल टमाटर देख करके ले तो ज़्यादा अच्छी लाल लाल चटनी बन के तैयार होगी। अब इनको हम कढ़ाई में डाल देते हैं।
आंच को हमने तेज ही रखा है। टमाटर हमारे जल्दी से पक के तैयार हो जाए इसके लिए सबसे पहले इसमें हम 1 टीस्पून नमक डाल देते हैं। नमक डालने से क्या टमाटर का पानी छूट जाता है जल्दी से और टमाटर अच्छे से पक के तैयार होते हैं। अभी आंच को हम मध्यम कर देंगे और ढक्कन लगा करके इसे हम 3 मिनट के लिए रख देते हैं। अभी 3 मिनट हो गए हैं, ढक्कन निकाल के देख लेते हैं। देखिए टमाटर काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। इस समय इसमें हम गुड़ डाल देते हैं। इसको हम खट्टा मीठा चटनी बना करके तैयार करेंगे, इसलिए हम इसमें 2 टेबल स्पून गुड़ डाल देते हैं। ये ऑर्गेनिक गुड़ है जो कि शक्कर की फॉर्म में मिलता है। और 2 टेबल स्पून इसके अंदर हम शक्कर डाल देते हैं। आप चाहे तो पूरे गुड़ में ही बना सकते हैं या पूरी शक्कर में भी बना सकते हैं। इस तरह के नाश्ते के साथ में ये टमाटर की khatti meethi chutney जैसे कैरी की लांजी वगैरह बना के खाते हैं उसी तरह की लगती है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। अभी इसमें 1 छोटा चम्मच हम दरदरी पिसी हुई काली मिर्ची डाल देते हैं। इसका भी टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आएगा। इसी के साथ इसमें तीखापन देने के लिए हम 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची डाल देते हैं। देखिए कितनी फटाफट ये चटनी बनके तैयार हो जाती है, ज़्यादा समय नहीं लगता है और चटनी अच्छी बनके तैयार हो जाती है। अभी धीरे आंच करके इसको हम 2 मिनट तक और पका लेंगे। अभी चटनी को पकते हुए 2 मिनट और हो गया है। अभी ढक्कन खोल के देख लेते हैं। चटनी बहुत ही अच्छी बनके तैयार हो गई है। टमाटर सब सॉफ्ट हो गया है इसमें और कुछ टमाटर गल गए हैं, कुछ थोड़ा थोड़ा इसमें खड़े खड़े टमाटर दिखते हैं। तो चटनी ऐसी खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है। देखिए टमाटर बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। अब ये चटनी हमारी बनके तैयार हो गई है। अभी हम गैस को बंद कर देंगे। जब तक हमने khatti meethi chutney बनाई है, बेसन जो हमने पका के रखा था ठंडा हो गया है। अभी इसमें सबसे पहले 1/4 कप सूजी डाल देते हैं। सूजी डालने से क्या है, नाश्ते में थोड़ा क्रिस्पीपन आएगा। अभी हमने 3/4 कप आटा लिया है, वो थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। इसमें पानी नहीं डालना हमारे को, इसी से आटा गूंद करके तैयार करना है। जैसे पूड़ी का आटा गूंद के तैयार करते हैं उसी तरह का आटा गूंद के तैयार करना है। आप कभी भी इस तरह की पूड़ी बनाएं तो इस चीज़ का ध्यान रखें, बेसन को कभी पका करके ही बनाएं। कच्चा बेसन डाल के बनाएंगे तो उसका रिजल्ट इतना अच्छा नहीं आएगा। ये जरूरी नहीं है कि यहाँ पर जो 3/4 कप हमने आटा लिया है वो पूरा ही यूज़ करना है। इससे पहले भी यदि पूड़ी की कंसिस्टेंसी आ जाती है बराबर, आटा हमारे गाढ़ा हो जाता है तो हमारे को पूरा आटा नहीं गालना पड़ता है। तो आटा हमारे को टाइट गूंद के तैयार करना है, जैसे पूड़ी का आटा होता है उसी तरह से गूंद के तैयार करना है। यदि आपका आटा गूंदते के समय गीला रह जाता है, थोड़ा उसमें आटा और भी मिक्स कर सकते हैं या सूजी मिक्स कर सकते हैं। यदि आपके पास सूजी नहीं हो तो पूरा आप गेहूँ का आटा से भी ये आटा गूंद के तैयार कर सकते हैं। 3/4 आटा हमारे इसमें लग गया है, पर आटा थोड़ा गीला लग रहा है, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके गेहूं का आटा और मिक्स करेंगे। ये बेसन की पूड़ियाँ क्या खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और जल्दी खराब भी नहीं होती है और सुबह के नाश्ते में आराम से आप फटाफट बना करके तैयार कर सकते हैं, या दोपहर की चाय के साथ भी ये पूड़ी वगैरह बना के लेते हैं तो बहुत ही अच्छी लगती है। इस तरह से हमारा आटा गूंद के तैयार हो गया है और इतना आटा बनाने में हमारे 1 कप में 2 टेबल स्पून आटा कम लगा है। अभी थोड़ा सा इसके ऊपर तेल लगाएंगे, बहुत थोड़ा सा तेल लगाएं इसके ऊपर और इसको एक बार से अच्छे से वापस गूंद के तैयार कर लें। जैसे आटा अच्छा चिकना हो जाएगा। बहुत ही अच्छा आटा गूंद के तैयार हो गया है। अभी इसको ढक्कन लगा के हम 5 मिनट के लिए रख देंगे। आटा भी हमारा रेस्ट करके तैयार हो गया है। सूजी के कारण से आटा अच्छा टाइट हो गया है और अभी इसे आटे का हम एक बार गूंद लेते हैं वापस।
और इसमें से एक लोई तोड़ लेते हैं इधर ऐसे, इतना बड़ा हमने लोई लिया है और इसको एक बार बेल लेते हैं। इधर हम थोड़ा सा तेल लगा देते हैं और थोड़ा सा तेल ही हम बेलन के ऊपर लगा देते हैं और थोड़ा सा इस लोई के ऊपर भी लगा देंगे, जिसे हम आराम से बेल सकें इसको। आटा जब बराबर गूंद के तैयार करेंगे तो ये अच्छे से बेल सकेंगे। यदि आटा आपका गीला हो गया हो तो उसमें आप थोड़ा सा सूखा आटा डाल करके उसको टाइट कर लें। जैसे पूड़ी का आटा होता है उसी तरह का आटा तैयार होना चाहिए। इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे। अभी इसको हम छोटी छोटी पूड़ी बनाकर तैयार करेंगे, ज़्यादा बड़ी नहीं बनाएंगे। नाश्ते में छोटी छोटी एकदम से, आप चाहे तो बड़ी बड़ी बना सकते हैं। ऐसी सुंदर दिखती है। देखिए आराम से ये निकल रही है। किसी को सर्व भी करते हैं या चाय के साथ भी खाते हैं तो बहुत ही अच्छी लगती है। जो एक्स्ट्रा है उसको हम निकाल लेंगे और आटे में वापस मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छी पूड़ी बनके तैयार हो। अभी हमारा तेल गर्म हो गया है। इस चीज़ का आप ध्यान रखें, तेल अच्छा गर्म हो जाए उसके बाद में आप इसमें पूड़ियाँ डालें। देखिए सभी पूड़ियाँ देखिए आराम से फूल रही है। देखिए सभी पूड़ियाँ फूल गई अपना आप। अभी आँच को हम स्लो और मीडियम के बीच में कर देंगे, जिससे कि अच्छी करारी पूड़ी बनके तैयार होगी। अभी इसको पलट देते हैं। देखिए सभी पूड़ियाँ अच्छे से फूल गई है। ऐसी फूली फूली पूड़ी है, खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। या कभी अपन पिकनिक में जाते हैं बाहर तो इस तरह की पूड़ियाँ बना करके ले जा सकते हैं। और बच्चों के टिफिन में डालते हैं तो भी बच्चों को भी अच्छी लगती है खाने में। और नाश्ते में तो गर्मा गर्म ये पूड़ी खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। इसे आप केचप के साथ या हरी चटनी के साथ या जो tamatar ki chutney हमने बनाने बताई है उसके साथ में खाने बहुत ही अच्छी लगेगी। मेयोनीज के साथ भी खाते हैं तो भी अच्छी लगती है। देखिए अभी इसका बहुत ही सुंदर कलर आ गया है। एक बार तेल गर्म कर लेना चाहिए, उसके बाद में जब पूड़ी आ जाती है वो तेल के ऊपर, उसके बाद में आँच को आप धीरे कर लें, स्लो और मीडियम के बीच में कर लें, फिर पूड़ी बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होती है। देखिए आवाज़ आप सुन सकते हैं, बहुत ही क्रिस्पी पूड़ी बन गई, बहुत ही क्रिस्पी लग रही है। अभी इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरह से हमने सभी पूड़ियाँ बना करके तैयार कर ली है। देखिए पूड़ियाँ दिखने में कितनी सुंदर लग रही है और सभी पूड़ियाँ फूली फूली बन के तैयार हुई है। इसके साथ बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुई है। पूड़ी देखिए बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुई है, आप इसकी आवाज़ सुन पा रहे हैं। और इसके साथ खाने के लिए हमने खट्टी मीठी और तीखी tamatar ki chutney बनाई है। इसका कॉम्बिनेशन इन पूड़ियों के साथ में बहुत ही अच्छा लगता है। ये नाश्ता आप गरम गरम खाएंगे तो अच्छा लगेगा ही, इसी के साथ यदि आप ठंडा भी खाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो आपको हमारे नाश्ते की और चटनी की रेसिपी कैसे लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताएं। इसी तरह की अन्य रेसिपीज़ के लिए यूट्यूब पर Papa Mummy Kitchen को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.